Hello everyone, welcome to all of you. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है lets study india. तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा ये टॉपिक होने वाला है, ये आपकी जो यूनिट बीएससी फर्स्ट ईयर की जो यूनिट माइकोलॉजी है उसका एक टॉपिक आज हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि क्या होते हैं फंगी, क्या होते हैं उनके जनरल कैरेक्टर्स, वो न्यूट्रिशन किस तरीके से करते हैं, किस तरीके से वो रिप्रोडक्शन करते हैं, ये सारी चीज़ें हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस की थी। आज हमको डिस्कस करना है कुछ मॉडिफिकेशंस, मतलब हमने डिस्कस किया था कि इसमें क्या होते हैं, हाइफी होते हैं, फिलामेंटस इनका स्ट्रक्चर होता है और ये मिलके क्या बनाते हैं, हाइफी। ये हाइफी कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनाते हैं और माइसीलियम का फॉर्मेशन करते हैं। मतलब एक सिंगल ऐसे स्ट्रेन जो थी वो हमारे कहला रही थी कि ये क्या है, हाइफी है, और बहुत सारी हाइफी एक दूसरे से जुड़ के क्या बनाते थे, एक नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर बनाते थे जिससे हम लोग कह रहे हैं ये माइसीलियम है। ठीक है, हाइफी और माइसीलियम। अब जो है यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि हाइफी जो है कॉम्पैक्ट होके कोई एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर बना रहे हैं या किसी स्ट्रक्चर लाइक अपीयरेंस दे रहे हैं, ये कहलाता है मॉडिफिकेशन। जैसे क्या होता है कि मॉडिफिकेशन हम पढ़ते हैं, modification in root, modification in stem, तो वहां पे क्या होता है कि रूट का जो मेन काम है, जो वाटर को एब्जॉर्ब करना, वो प्लांट को सपोर्ट प्रोवाइड करना, उससे बदल के कभी कभी वो फूड स्टोरेज का काम करने लगता है, कभी कभी वो फोटोसिंथेसिस असिमिलेशन का काम करने लगता है। तो अपने काम से अलग हटके, अपने काम से थोड़ा सा डिफरेंस दिखा के अगर कुछ परिवर्तन करके कोई ऑर्गन कोई फंक्शन परफॉर्म करता है तो वो कहलाता है, ये मॉडिफिकेशंस हैं। तो यहाँ पे भी हम डिस्कस करने वाले हैं कि जो हमारी फंगी थी उसकी हाइफी कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनाएगी, कुछ मतलब जुड़ के कुछ इस तरीके से प्रॉपर स्ट्रक्चर बनाएगी जो कि कोई एक पर्टिकुलर फंक्शन परफॉर्म करेगी या फिर कोई एक पर्टिकुलर ऑर्गन लाइक अपीयरेंस देगी, उसे हम लोग कहते हैं कि ये है क्या, मॉडिफिकेशंस हैं। तो यहाँ पे मॉडिफिकेशंस में हम लोग मेनली क्या क्या पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे प्रोसेनकाइमा के बारे में। प्रोसेनकाइमा क्या होता है? प्रोसेनकाइमा एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जहां पे बहुत सारी हाइफी, मैं थोड़ा सा पेन को थिक कर लेती हूँ, जहां पे बहुत सारी हाइफी इस तरीके से मान लीजिए बहुत सारी हाइफी थी, ये हाइफी क्या करेंगी, कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनाएंगी। ये हाइफी क्या बनाएंगी, कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनाएंगी, बट ये कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर पैरेलली बनाती है। मान लीजिए इस तरीके से मैंने आपको दिखाया था, इस तरीके से पैरेलल, यहाँ पे इस तरीके से पैरेलल बनाएंगी, इस तरीके से पैरेलल बनाएंगी, ये पैरेलल स्ट्रक्चर बनाती है। और ये जो पैरेलल स्ट्रक्चर होता है ये इतना कॉम्पैक्ट होता है, मतलब काफ़ी कॉम्पैक्ट होता है, लेकिन इतना भी कॉम्पैक्ट नहीं होता कि हर Hyphae अपनी इंडिविजुअलिटी को खो दे। नहीं, मतलब आप इसमें से हर Hyphae को अगर अलग करना चाहते हैं तो आपको पर्टिकुलर पर्टिकुलर Hyphae अलग मिलेंगी। इसमें से क्रॉस वाले बहुत कम Hyphae होते हैं, मेनली इसमें इस तरीके से पैरेलल Hyphae देखने को मिलेंगे और ये क्या करेंगे, मिलके एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करेंगे और हर Hyphae अपनी इंडिविजुअलिटी नहीं लॉस करती है, मतलब कि वो एक दूसरे से मिक्स होकर एक दूसरे से फ्यूज नहीं होती है। हर Hyphae सेपरेट होती है बट वो कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनाती है। ऐसे मॉडिफिकेशन को कहते हैं, ये है प्रोसेनकाइमा। लिखा क्या है, compact hyphae lies parallel but does not lose their individuality. ये जो Hyphae है ये एक दूसरे के पैरेलल होती है और कभी भी अपनी इंडिविजुअलिटी को लॉस नहीं करती है। आगे देखते हैं, आगे नेक्स्ट में क्या है, स्यूडो पैरेन्काइमा। तो स्यूडो का मतलब ही क्या होता है, फॉल्स। स्यूडो का मतलब क्या होता है, फॉल्स। स्यूडो पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा क्या होता है, एक प्रकार की डिफरेंशिएटेड सेल्स होती हैं। जैसे कि प्लांट में जब हम लोग टाइप ऑफ टिश्यूज पढ़ते हैं तो वहां पे हम लोग पढ़ते हैं प्रोसेनकाइमा, मतलब पैरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा और कोलेनकाइमा, तीन प्रकार की वहां पे हम लोग टिश्यूज पढ़ते हैं। तो पैरेन्काइमा क्या होती है कि मोस्ट एक्टिव टाइप की जो है सेल का डिफरेंशिएशन होता है, एक प्रकार की ये टिश्यू होती है। तो स्यूडो मतलब फॉल्स पैरेन्काइमा, मतलब कि ये देखने में आपको ऐसा लगेगा कि ये पैरेन्काइमा है but it is not a true parenchyma, it is not a true parenchyma. जब आप इसे देखेंगे तो आपको ऐसा फील होगा, आपको ऐसा लगेगा कि ये पैरेन्काइमेटस सेल्स हैं, लेकिन ये फॉल्स पैरेन्काइमेटस सेल्स होती हैं। यहाँ पे Hyphae इस तरीके से अरेंज होते हैं कि ये पैरेन्काइमेटस सेल्स लाइक अपीयरेंस देते हैं। तो इस प्रकार की जो मॉडिफिकेशंस होती है इसे हम लोग कहते हैं स्यूडो पैरेन्काइमा। और स्यूडो पैरेन्काइमा और प्रोसेनकाइमा में क्या डिफरेंस होता है कि स्यूडो पैरेन्काइमा में हर Hyphae अपनी इंडिविजुअलिटी को लॉस कर देती है, मतलब आपको देख के नहीं पता चलेगा कि ये आ, मतलब इसमें कितनी Hyphae है, कौन सी Hyphae का कौन सा स्टार्टिंग पॉइंट है, कौन सा एंडिंग पॉइंट है। ये एक दूसरे से कॉम्पैक्टली इतना फ्यूज होती है कि उसमें एक दूसरे से फ्यूज कर जाती है और आप हर Hyphae की इंडिविजुअलिटी को पता नहीं कर सकते। आगे चलते हैं, आगे क्या है, राइजोमार्फ। अब हम लोग देखेंगे कि क्या होता है राइजोमार्फ। तो राइजोमार्फ, राइजो का यूज जहां पे भी होता है, राइजो का मतलब क्या होता है, रूट। राइजो का क्या मतलब होता है, रूट। और मॉर्फ क्या क्या मतलब होता है, मॉर्फोलॉजी। थोड़ा सा हम लोग इसको थिन कर लेते हैं। मॉर्फ का क्या मतलब होता है, मॉर्फोलॉजी। तो नाम से क्या समझ में आ रहा है, नाम से इतना चीजें समझ में आ रही है कि जब रूट लाइक मॉर्फोलॉजी अपीयरेंस दिखने लगे किसमें, माइसीलियम में या Hyphae ऐसे मॉडिफिकेशंस करें कि वो रूट लाइक मॉर्फोलॉजी अपीयर करे, तो उसे हम लोग कहते हैं राइजोमॉर्फ। राइजोमॉर्फ आप कह सकते हैं कि इस तरीके से जैसे हमारा टैप रूट होता है उस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है हाइफीज, Hyphae जो है यहाँ पे इस तरीके से फिलामेंटस Hyphae को ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये जो स्ट्रक्चर हो जाता है ये हमारा कहलाता है क्या, राइजोमार्फ। तो इस तरीके से इसमें कॉम्पैक्ट और इस तरीके से जो है इसमें Hyphae जो है सिचुएटेड रहते हैं और जब ये रूट लाइक अपीयरेंस देखते हैं तो ये कंडीशन कहलाती है राइजोमॉर्फ। देखिए नाम से समझने की कोशिश करिए, स्यूडो पैरेन्काइमा मतलब पैरेन्काइमेटस जैसा देखने को मिलेगा, but it is not a true parenchyma. Rhizomorph, rhizo मतलब रूट, मॉर्फ मतलब मॉर्फोलॉजी, रूट जैसी मॉर्फोलॉजी जब देखने को मिलती है तो इट्स कॉल्ड अ राइजोमॉर्फ। आगे देखते हैं क्या है स्क्लेरोटियम। स्क्लेरोटियम क्या है कि ये एक ऐसी कंडीशन होती है, ये एक ऐसा मॉडिफिकेशंस होता है जिसमें आ, क्या कहते हैं कि ये इनके सर्वाइवल में हेल्प करता है। जैसे कि हमने बैक्टीरिया में क्या पढ़ा था, इंडो इंडोस्पोर्स पढ़े थे। क्या पढ़े थे? इंडोस्पोर्स। वो क्या करते थे कि आ, वो उनको एडवर्स कंडीशन में पेरिनेशन प्रोवाइड करते थे, एडवर्स कंडीशन में उनके सर्वाइवल में हेल्प करते थे। उसी तरीके से स्क्लेरोटियम जो है ये इनका एडवर्स कंडीशन में सर्वाइवल में हेल्प करता है। कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर फूड स्टोर्स होता है। ये क्या होता है, इस तरीके से एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर क्या होता है, फूड स्टोर्स होते हैं, जिसके अंदर फूड स्टोर होते हैं और इस फूड का वो यूज तब करता है जब वो फिर जर्मिनेशन करता है या फिर अपने पेरिनेशन के समय में जो उसकी बॉडी की जो मेटाबॉलिज्म होती है वहाँ पे इसका यूज करता है और ये जो है कि एडवर्स कंडीशन में सर्वाइवल में इनको हेल्प करता है। लास्ट में और सबसे इंपॉर्टेंट एक मॉडिफिकेशन है जो कि मेनली फीचर्स किसका है, पैरासाइटिक फंगी का। वो क्या है, वो हॉस्टोरिया है। ये क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए जब हमने पढ़ा था किसके बारे में, इंडोमाइकोराइजा और इक्टोमाइकोराइजा के बारे में पढ़ा था, तो जो इंडोमाइकोराइजा पढ़ा था हमने, हमने देखा था कि इस तरीके से फंगी की जो माइसीलियम होती है, इस तरीके से फंगी की जो माइसीलियम होती है, ये माइसीलियम इस तरीके से सेल के अंदर पेनिट्रेट करती है और इस तरीके से एक चूसक लाइक अपीयरेंस बनाते हैं, इसको चुस्कांग कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया को हिंदी में कहते हैं चुस्कांग। तो चूसक लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं, जैसे सक करने लाइक सकिंग, जैसे कोई पैरासाइट होता है जो हमारे इंटेस्टाइन वगैरह होता है तो उनके माउथ में क्या होता है, इस तरीके से सकिंग सकिंग टीथ होते हैं, सकिंग माउथ होता है, वहां से अटैच जाते हैं और सक करते हैं हमारे ब्लड को या फिर कुछ भी चीज़ को ब्लड सक करते हैं अपने न्यूट्रिशन के लिए। तो उसी तरीके से फंगी की कुछ जो पैरासाइटिक फंगी होती है जो होस्ट पे जाके अपना लाइफ सर्वाइवल करती हैं, उनके पास ये हॉस्टोरिया लाइक मॉडिफिकेशन होता है जो कि सेल के अंदर पेनिट्रेट करती हैं और वहां से प्लांट सैप को एब्जॉर्ब करती हैं और अपने न्यूट्रिशन में हेल्प करती हैं। तो वही चीज़ दिया है कि ये जो चीज़ें होती हैं ये न्यूट्रिशन में हेल्प करती हैं। तो ये कुछ मॉडिफिकेशन थे, प्रोसेनकाइमा, स्यूडो पैरेन्काइमा, स्क्लेरेटियम और आपका राइजोमॉर्फ और हाउस्टोरिया। इस तरीके से कुछ मॉडिफिकेशंस हमने डिस्कस किए। अब हमारी जो आज के लेक्चर का जो मेन टॉपिक होने वाला है वो टॉपिक होने वाला है लाइफ साइकिल के बारे में कि जो फंगी होती है इनकी लाइफ साइकिल किस तरीके से होती है। अगर आपने फाइकोलॉजी वाले लेक्चर्स देख लिए हैं तब आपको ये टॉपिक समझना बिल्कुल भी ईजी होगा, क्योंकि एल्गी में जो है वो लाइफ साइकिल थोड़े एडवांस टाइप के हैं, थोड़े ज़्यादा आपको डाइवर्सिटी वहाँ पे देखने को मिलेगी। बट यहाँ पे लाइफ साइकिल सिर्फ आपको तीन पढ़ने हैं, एक डिप्लॉन्टिक, हैप्लॉन्टिक, हैप्लोडिप्लॉन्टिक, ठीक है।
हैप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक और हैप्लोडिप्लॉन्टिक। सबसे पहले हम समझेंगे कि इनकी लाइफ साइकिल कंप्लीट होती कैसे, क्या-क्या चीजें होती हैं। उसके बाद हैप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक और हैप्लोडिप्लॉन्टिक पे अंतर करके चीजों को अंडरस्टैंड करेंगे। तो सबसे पहले ये एक सिंपल सा लाइफ साइकिल है जो कि, अ, फंगी की पूरी लाइफ को रिप्रेजेंट करता है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके माइसीलियम के साथ। इसके माइसीलियम के साथ हम स्टार्ट करते हैं। ये देखिए यहाँ पे इसकी माइसीलियम को दिखाया गया है। अब देखिए अभी तक हमने क्या पढ़ा था कि जो माइसीलियम रहती थी या फिर जो भी हमारा थैलस रहता था, उस थैलस में क्या होता था कि उस थैलस से गैमेट बनते थे, गैमेट फ्यूज करते थे, जाइगोट बनता था, वो जाइगोट फिर स्पोर बनाता था या फिर वो जाइगोट तुरंत डिवाइड हो जाता था, मियोसिस करता था या माइटोसिस करता था और वो स्पोर्स बनाता था, वो स्पोर जर्मिनेट होकर फिर से नया थैलस बनाते थे। ऐसी चीज हमने अभी तक पढ़ी है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, हमारी जो फंगी है यहाँ पे जो लाइफ साइकिल पढ़ते हैं तो यहाँ पे थ्री स्टेप्स होते हैं। पहला स्टेप्स होता है प्लाज्मोगैमी। पहला स्टेप्स क्या होता है? प्लाज्मोगैमी। दूसरा स्टेप क्या होता है? कैरियोगैमी, कैरियोगैमी। और तीसरा स्टेप्स होता है मियोसिस। पहला क्या होता है? प्लाज्मोगैमी, दूसरा कैरियोगैमी और थर्ड क्या होता है? मियोसिस। प्लाज्मो का मतलब यहाँ पे है प्लाज्मा मेम्ब्रेन से। प्लाज्मो का मतलब किससे है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन से। और गैमी का मतलब क्या है? गैमी का मतलब होता है फ्यूजन। गैमी का मतलब क्या है? फ्यूजन। और वहीं पे कैरियोगैमी में कैरियो का मतलब क्या है? न्यूक्लियस। और गैमी का मतलब क्या है? गैमी का मतलब है फ्यूजन। तो कॉमन सेंस की बात है कि जब मान लीजिए हम ह्यूमन का एग्जांपल लेके अगर आपको बताएं कि जब फीमेल का जो एग था इसके साथ जब मेल का, मेल का जो स्पर्म है, मान लीजिए ये मेल का स्पर्म है, ये जब कांटेक्ट में आते हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि सबसे पहले साइटोप्लाज्म का मिक्सिंग होता है। मान लीजिए हमारे केस में क्या होता है कि सिर्फ डीएनए ही ट्रांसफर होता है, लेकिन जहाँ पे कंप्लीट सेल फ्यूज करते हैं वहां पे क्या होगा कि पहले जो है मान लीजिए हमारे पास एक सेल थी, ये मान लो फीमेल का है और जो है ये जो है नेक्स्ट वाला क्या है, ये मेल का है। तो ये दोनों जब फ्यूज करेंगे तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले इनका जो फ्यूजन होगा, सबसे पहले ये जो फ्यूजन होगा ये किसका होगा, सबसे पहले इनकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन फ्यूज करेगी। सबसे पहले क्या फ्यूज करेगी, इनकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन फ्यूज करेगी। तो सबसे पहले प्लाज्मा मेम्ब्रेन फ्यूजन की कंडीशन को क्या कहते हैं, प्लाज्मोगैमी। प्लाज्मोगैमी कंप्लीट होने के बाद, when plasmogamy is completed, then the cytoplasm of two cell will mixed, but the nucleus of the two different gamete is now distinct, मतलब अभी भी वो सेपरेट है। और ये कंडीशन कहलाती है डाइकैरियोटिक स्टेज। डाई मतलब दो, कैरियोटिक का मतलब न्यूक्लियस, ये स्टेज क्या कहलाती है, डाइकैरियोटिक स्टेज।
डाइकैरियोटिक स्टेज किसी भी, किसी फंगी में थोड़ा बहुत शॉर्ट टाइम के लिए होता है, किसी फंगी में ये लॉन्ग टाइम के लिए होता है। तो डाइकैरियोटिक स्टेज मतलब दो फंगी जब आपस में आके फ्यूज करती हैं तो पहले प्लाज्मोगैमी होती है जिसके फलस्वरूप डाइकैरियोटिक स्टेज बनती है। उसके बाद इसके जो है गैमेट्स फ्यूज करते हैं, मतलब हमारे पास ये ब्लू वाला था और हमारे पास ये था व्हाइट वाला था, और दोनों के गैमेट्स भी जो है कि अब फ्यूज कर चुके हैं, दोनों के गैमेट्स भी अब फ्यूज कर चुके हैं। दोनों के गैमेट्स फ्यूज करने के बाद जैसे मान लो ये एन कंडीशन थी, ये भी एन थी, तो ये कंडीशन टू एन हो गई। अब इसके बाद इसमें होगी मियोसिस और टू एन से जो है एन कंडीशन का फॉर्मेशन होगा। तो ये तो स्टेज हो गई रिप्रोडक्शन की, इनकी गैमेटिक फ्यूजन की। ये हमेशा याद रखेंगे, ये फंगी का ही स्पेशल फीचर है जिसमें कि डाइकैरियोटिक स्टेज देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हमारे पास माइसीलियम है। माइसीलियम में पहले हम एसेक्सुअल कंडीशन देख लेते हैं कि माइसीलियम से क्या बनेगा, स्पोर प्रोड्यूसिंग स्ट्रक्चर, मतलब जिसे हम लोग कह सकते हैं स्पोरेंजियम बनेगा, जहां पे स्पोर का फॉर्मेशन होगा। अब जहां पे स्पोर का फॉर्मेशन होगा वो स्पोर मतलब स्पोर फॉर्मिंग स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होगा, तो वो स्पोर फॉर्मिंग स्ट्रक्चर स्पोर्स बनाएंगे और ये स्पोर फिर जर्मिनेट करके क्या करेंगे, नए माइसीलियम, नए थैलस, नई Hyphae का फॉर्मेशन करेंगे। बात समझ में आई कि कुछ भी नहीं है, बस माइसीलियम है। माइसीलियम के ऊपर, माइसीलियम के ऊपर ऐसे स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन हुआ जो कि स्पोर फॉर्म करते हैं। स्पोर फॉर्म करने वाले स्ट्रक्चर के अंदर स्पोर बनेंगे और ये स्पोर्स आगे चल के जर्मिनेट होके नया माइसीलियम, नया थैलस बनाएंगे। तो ये तो हो गई एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात। अगर हम सेक्सुअल की देखें तो माइसीलियम में क्या बनेगा, माइसीलियम पे पहले क्या बनेंगे हमारे पास गैमेट प्रोड्यूसिंग और मतलब गैमेट प्रोड्यूसिंग जो है कि ऑर्गेनल्स बनेंगे और उस ऑर्गेनल्स पे पहले क्या होगा कि गैमेट्स बनेंगे। गैमेट्स फ्यूज करेंगे तो सबसे पहले क्या होगी, प्लाज्मोगैमी होगी। सबसे पहले क्या होगी, प्लाज्मोगैमी होगी, वो गैमेट्स से प्लाज्मा मेम्ब्रेन फ्यूज करेंगे। उसके बाद उसके अंदर जो है हेटेरोकैरियोटिक स्टेज बनेगी। हेटेरो का मतलब होता है डिफरेंट, कैरियोटिक का मतलब होता है न्यूक्लियस, स्टेज का मतलब कंडीशन। तो दो डिफरेंट न्यूक्लियस की जो एक, एक ही सेल के अंदर जो जब दो डिफरेंट न्यूक्लियस जब प्रेजेंट रहते हैं तो this stage is called heterokaryotic stage. तो बीच में हेटेरोकैरियोटिक स्टेज या फिर जिसे मैंने कहा डाइकैरियोटिक स्टेज, उसका फॉर्मेशन होगा। उसके बाद होगी कैरियोगैमी, जहां पे न्यूक्लियस का होगा फ्यूजन। फ्यूजन होने के बाद फॉर्मेशन होगा किसका, जाइगोट का। प्लाज्मोगैमी के बाद फॉर्मेशन किसका होगा, हेटेरोकैरियोट का या फिर डाइकैरियोटिक सेल का। उसके बाद जो कैरियोगैमी होगा वहां से किसका फॉर्मेशन होगा, जाइगोट का। जाइगोट से होगी, जाइगोट में होगी मियोसिस और मियोसिस के बाद फॉर्मेशन किसका होगा, स्पोर्स का। प्लाज्मोगैमी के बाद डाइकैरियोटिक स्टेज का फॉर्मेशन होगा और यहाँ पे कैरियोगैमी के बाद मियोसिस मतलब जाइगोट का फॉर्मेशन होगा। जाइगोट में मियोसिस के बाद फॉर्मेशन किसका होगा, स्पोर्स का फॉर्मेशन होगा और ये स्पोर जर्मिनेट करके फिर से माइसीलियम बनाएंगे। ये कंप्लीट इनकी लाइफ साइकिल होती है। अब हमको देखना है कि इनकी जो लाइफ साइकिल होती है ये कितने टाइप की होती है। तो तीन टाइप की लाइफ साइकिल आपको देखने को मिलेगी। पहला क्या है, पहला है हैप्लॉन्टिक, हैप्लॉन्टिक।
दूसरा क्या है? डिप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक, और तीसरा क्या है? हैप्लो डिप्लॉन्टिक। पहला क्या है? हैप्लॉन्टिक, दूसरा डिप्लॉन्टिक, तीसरा क्या है? हैप्लो डिप्लॉन्टिक। अब पहले तीनों के बेसिक अंडर मतलब बेसिक डिफरेंस को अंडरस्टैंड करते हैं, उसके बाद स्लाइड पे जाके समझना बहुत आसान है। अगर आपने एल्गी की लाइफ साइकिल सब पढ़ी है तो आपको ये टर्म समझ में आ रहा है कि क्या मतलब होता है हैप्लॉन्टिक का, क्या मतलब होता है डिप्लॉन्टिक का और क्या मतलब होता है हैप्लोडिप्लॉन्टिक का। लेकिन अगर आपने नहीं पढ़ा है तो भी मैं पूरा ट्राई करूंगी कि आपको यहाँ पे आज इन तीनों वर्ड्स का मीन समझ में आ जाए। हैप्लॉन्टिक और डिप्लॉन्टिक, यही दो वर्ड यहाँ पे यूज हो रहे हैं, तो इसको पहले समझते हैं। उसके पहले हमको समझना पड़ेगा क्या होता है हैप्लॉइड और क्या होता है डिप्लॉइड। इसको अंडरस्टैंड करने के पहले हम दो टर्म समझेंगे। एक टर्म आपका क्या है? हैप्लॉइड, और दूसरा टर्म क्या है? डिप्लॉइड। अगर आप हैप्लॉइड डिप्लॉइड टर्म जानते हैं तब तो बहुत अच्छी बात है। हैप्लॉइड को कहते हैं अगुणित और डिप्लॉइड को कहते हैं द्विगुणित। तो अगुणित और द्विगुणित, हैप्लॉइड का मतलब क्या होता है कि जब किसी एक कैरेक्टर के लिए, जब किसी एक कैरेक्टर के लिए आपके पास कोई एक सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम हो, जब किसी कैरेक्टर के लिए आपके पास कोई सिंगल सेट ऑफ जीन हो या कह सकते हैं सिंगल सेट ऑफ एलील हो, तो वो कंडीशन कहलाती है हैप्लॉइड। जैसे हम क्या है, हम डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म हैं, हमको आधे जीन्स आपकी मम्मी से मिलते हैं, मतलब सेम कैरेक्टर के लिए जीन्स हमको मम्मी से भी मिलते हैं, सेम कैरेक्टर के लिए जीन हमको पापा से भी मिलते हैं। मतलब आपका जो सारे के सारे जीन इंफॉर्मेशन है वो 23 क्रोमोसोम पे ही सिचुएटेड है। वही 23 पेयर आपको आपकी मम्मी साइड से मिलता है, उसी जीन्स का 23 क्रोमोसोम का पेयर आपको फादर साइड से मिलता है। हो सकता है कि दोनों में डिफरेंस हो, किसी के पास डोमिनेंट हो, किसी के पास रिसेसिव हो, लेकिन जैसे आपके फर्स्ट मान लीजिए कि फर्स्ट क्रोमोसोम है, फर्स्ट क्रोमोसोम में फर्स्ट जो जीन है वो आपकी हाइट के लिए है, सपोज करिए, ऐसा नहीं है कि वो इसी के लिए, मैं बस एग्जांपल दे रही हूँ कि मान लीजिए फर्स्ट क्रोमोसोम का जो फर्स्ट जीन है वो आपकी हाइट के लिए है, तो मम्मी के क्रोमोसोम के फर्स्ट जीन भी जो फर्स्ट वाले का होगा वो आपकी हाइट के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, और पापा का भी, मतलब मदर और फादर दोनों का सेम जीन जो सेम जगह पे सिचुएटेड होता है तो उसे कहते हैं कि ये डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है। आपको 23 क्रोमोसोम आपके मदर से मिले, 23 फादर से मिले हैं, तो ये हो गया आपका क्या, ये हो गया आपका डिप्लॉयड। लेकिन हैप्लॉइड की कंडीशन में क्या होता है कि किसी एक जीन के लिए, आ, किसी एक कैरेक्टर के लिए आपके पास सिंगल अलील ही प्रेजेंट होता है, चाहे तो आपके पास डोमिनेंट होगा, चाहे तो आपके पास रिसेसिव होगा, दोनों का कॉम्बिनेशन प्रेजेंट नहीं होता, तो ये कंडीशन कहलाती है हैप्लॉइड और दूसरी वाली क्या कहलाती है, डिप्लॉइड। तो अब बात आती है हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल और डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल।
ऐसे सारे ऑर्गेनिज्म जिनकी लाइफ का मोस्ट ऑफ द जो पार्ट होता है वो ऐसी कंडीशन में मतलब बीतता है, ऐसी कंडीशन में बीत जाता है जिसमें कि उनके पास ऐसी अवस्था उनकी रहती है जिसमें उनके पास किसी भी जीन के लिए, किसी भी कैरेक्टर के लिए सिंगल एलील ही प्रेजेंट हो, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म कहलाते हैं हैप्लॉन्टिक। मतलब कि जो कंप्लीट लाइफ साइकिल है उसका 80 से 90% पार्ट जो है, 80 से 90% जो अवस्था है वो उनकी हैप्लॉन्टिक ही रहेगी। डिप्लॉन्टिक का मतलब क्या है कि मोस्ट ऑफ द जो लाइफ का हिस्सा है, मोस्ट ऑफ द जो लाइफ की जो स्टेजेस हैं उसमें उनके पास एक जीन मतलब एक कैरेक्टर के लिए एक से ज़्यादा मतलब कि एक दो जो है कि क्या प्रेजेंट रहेंगे, दो एलील्स प्रेजेंट रहेंगे, जैसे हमारे अंदर होता है। हैप्लोडिप्लॉन्टिक का क्या मतलब होता है कि टाइम दोनों का इक्वल इक्वल अप्रॉक्सीमेटली, बहुत ज़्यादा हैप्लॉइड भी नहीं रहता, बहुत ज़्यादा डिप्लॉन्टिक भी नहीं रहता, दोनों जो है इक्वली होते हैं, तो ऐसी लाइफ साइकिल को कहते हैं कि ये हैप्लोडिप्लॉन्टिक है। मतलब कि हैप्लो जब सिंगल, डिप्लो डबल, जब हैप्लो मतलब जब सिंगल स्टेज ज़्यादा हो, सिंगल जीन वाले एलील वाले स्टेज ज़्यादा हो, डिप्लो मतलब जब डबल वाली ज़्यादा हो, और हैप्लो डिप्लो मतलब जब दोनों जो है कि इक्वल हो। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा ये चीज़ें। अब हम चलते हैं एक एक करके चीज़ों को समझते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास क्या है, हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल के बारे में चीज़ें दी हैं। तो देखिए ये इतना जो पिंक वाला एरिया है, ये इतना जो पिंक वाला ये एरिया है, ये दिखा रहा है आपको क्या, हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, ये वाला पूरा ये आपको दिखा रहा है हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। इसमें हो क्या रहा है कि आपके पास एक माइसीलियम थी, ठीक है, मान लीजिए आपके पास यहाँ पे क्या थी, एक माइसीलियम थी। ये माइसीलियम क्या कर रही है, ये जो माइसीलियम यहाँ पे है, ये माइसीलियम क्या करेगी, ये स्पोर प्रोड्यूसिंग कुछ ऑर्गेनल्स बनाएगी, वहां पे स्पोर्स बनेंगे, ये स्पोर्स जो है जर्मिनेट कर, ये स्पोर जो है कि फ्यूज करेंगे आपस में, प्लाज्मोगैमी होगी, कैरियोगैमी होगी, और वहां पे बनेगा क्या, जाइगोट बनेगा, और ये जाइगोट तुरंत जाएगा मियोसिस में और बनेगा स्पोर्स, और ये स्पोर्स आगे चल के फिर से नया थैलस का फॉर्मेशन करेंगे। मतलब कि इन शॉर्ट में अगर मैं आपको बताऊं तो आपके पास क्या है, आपके पास माइसीलियम है, आपके पास क्या है, माइसीलियम है। ये माइसीलियम क्या करेंगे, ये माइसीलियम बनाएंगे आपका क्या, आ, ये माइसीलियम आपको बनाएंगे spore producing organelles, spore, spore नहीं आप गैमेट कह सकते हैं, गैमेट प्रोड्यूसिंग ऑर्गेनल्स का फॉर्मेशन करेंगे, और यहां से बनेगा कि क्या, गैमेट बनेगा। गैमेटोजेनेसिस की प्रोसेस होगी और किसका फॉर्मेशन होगा, गैमेट का फॉर्मेशन होगा। मान लो कि यहाँ पे गैमेट का फॉर्मेशन हुआ, अब ये गैमेट फ्यूज करेंगे, मतलब यहाँ से कंडीशन चेंज हो गई और यहाँ पे बनेगा क्या, जाइगोट। लेकिन अभी तक की सारी कंडीशन क्या थी, हैप्लॉइड थी। अब जैसे ही जाइगोट बना, जाइगोट जाएगा मियोसिस में और यहाँ पे जो है कि चार स्पोर्स का फॉर्मेशन होगा। जाइगोट जाएगा मियोसिस में और यहाँ पे चार स्पोर्स का फॉर्मेशन होगा। जैसे ही स्पोर का फॉर्मेशन हुआ, जो हमारी डिप्लॉइड अवस्था थी, ये जो डिप्लॉइड अवस्था थी, ये फिर से हैप्लॉइड अवस्था में चेंज हो जाती है और ये स्पोर जर्मिनेट करके फिर से माइसीलियम स्ट्रक्चर बनाते हैं।
तो जगह कम था इसलिए थोड़ी सी खचपच हो गई है। बस आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग ये रखनी कि हमारे पास थैलस थी, हमारे पास माइसीलियम थी, इस माइसीलियम में कुछ ऐसे स्ट्रक्चर बने जहाँ पे गैमेट का फॉर्मेशन है, फिर डायरेक्टली गैमेट भी कह सकते हैं कि यहाँ पे गैमेट बने। गैमेट क्या करेंगे, फ्यूज करेंगे, प्लाज्मोगैमी होगा, कैरियोगैमी होगा, जाइगोट का फॉर्मेशन होगा, जाइगोट तुरंत मियोसिस डिवीजन में जाएगा और जो हमारी डिप्लॉइड स्टेज सिर्फ जाइगोट वाली बनी थी, मतलब यहाँ पे जो डिप्लॉइड स्टेज है वो सिर्फ जाइगोट की है, इसलिए इस टाइप की जो लाइफ साइकिल है उसको कहते हैं कि ये क्या है, ये हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, क्योंकि लाइफ की मोस्ट ऑफ द जो स्टेजेस होती हैं वो हैप्लॉइड कंडीशन में ही कंप्लीट होती है, तो इस तरीके की लाइफ साइकिल को कहते हैं कि ये हैप्लॉन्टिक है। नेक्स्ट में आप देखते हैं डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल के बारे में। डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल में देखिए ये जो पूरा स्ट्रक्चर दिख रहा है ये आपका क्या है, ये आपका डिप्लॉन्टिक है, और ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ये आपका क्या है, ये हैप्लॉन्टिक स्टेज है। ये वाला स्टेज जो है ये हैप्लॉन्टिक है, बाकी ये पूरा स्टेज जो है ये क्या है, डिप्लॉन्टिक है। देखते हैं कि इसमें होता क्या है कि यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या है, स्पोरोफाइट्स है, मतलब हमारा जो थैलस होगा, हमारी जो माइसीलियम होगी वो डिप्लॉइड होगी। अभी तक हमारी जो माइसीलियम हमने देखी वो हैप्लॉइड थी, लेकिन ऐसी कंडीशन में हमारी जो थैलस होगी वो क्या होगी, डिप्लॉइड होगी। डिप्लॉइड थैलस होती है, उसमें क्या होगा कि गैमेट का फॉर्मेशन होगा with the process of the mitosis. यहाँ पे क्या होगी, माइटोसिस होगी और किसका फॉर्मेशन होगा, गैमेट का फॉर्मेशन होगा। सॉरी, यहाँ पे होगी मियोसिस और गैमेट का फॉर्मेशन होगा। कभी भी गैमेट जो है हमेशा डिप्लॉइड नहीं, गैमेट कभी भी डिप्लॉइड नहीं होता, गैमेट हमेशा हैप्लॉइड्स होते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा मियोसिस डिवीजन और फॉर्मेशन होगा किसका, गैमेट का। गैमेट के फॉर्मेशन होने के बाद गैमेट फ्यूज करेंगे और फिर से जो है डिप्लॉइड कंडीशन बनेगी। मतलब अगर मैं आपको यहाँ पे समझाऊं तो हमारे पास क्या था कि हमारे पास एक स्पोरोफाइट था, हमारे पास एक स्पोरोफाइट था, स्पोरोफाइट्स में कुछ ऑर्गेनल्स बने, कुछ स्ट्रक्चर ऐसे बने जहां पे जो है कि गैमेट का फॉर्मेशन हुआ, मतलब गैमेट का फॉर्मेशन हुआ था, और यहाँ पे क्या हुआ, गैमेटोजेनेसिस हुआ। गैमेटोजेनेसिस हुआ मतलब गैमेट का फॉर्मेशन हुआ। गैमेट का फॉर्मेशन हुआ किस प्रोसेस से, मियोसिस से जो है कि गैमेट का फॉर्मेशन हुआ, और यहाँ पे जो है कि चार गैमेट का फॉर्मेशन हुआ। अब ये जो गैमेट्स हैं, ये गैमेट क्या करेंगे, फ्यूज करेंगे। मान लो ये गैमेट जो है ये क्या किए, फ्यूजन ऑफ गैमेट्स हुआ, और यहाँ पे क्या बना, यहाँ पे बना हमारा जाइगोट, और जाइगोट जो है ये फिर से जर्मिनेट करके क्या बनाया, स्पोरोफाइट्स बनाया। तो लाइफ की जो ये वाली स्टेज है, यहाँ से जो आपकी स्टेज है यहाँ तक वाली, सॉरी यहाँ से जो स्टेज है यहाँ तक वाली, फ्यूजन के तक वाली, तो ये स्टेज तो आपकी डिप्लॉइड हो गई, और ये वाली जो स्टेज है वो आपकी क्या हो गई, हैप्लॉइड हो गई। मतलब कि जैसे हमारे ह्यूमंस में क्या है कि बॉडी पूरी की पूरी जो है वो हमारी डिप्लॉइड है, लेकिन जो हमारी जर्म सेल्स होती हैं, जब हमारे बॉडी में ओवम और स्पर्म्स का फॉर्मेशन होता है तो वो हैप्लॉइड होते हैं। तो यहाँ पे बस वही जो गैमेट बनते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं, बाकी पूरी की पूरी स्टेज जो है वो डिप्लॉइड होती है। तो ये कहलाती है डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। अब लास्ट वाला देख लेते हैं, हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। तो हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल में क्या होता है, कि लाइफ की कुछ स्टेज जो होती है, मतलब हाफली हाफली जो स्टेज होती है वो डिप्लॉयड होती है और हाफ स्टेज जो हैप्लॉइड होती है। इसमें क्या होता है कि सबसे पहले हमारे पास स्पोरोफाइट से मान लीजिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। स्पोरोफाइट्स में मियोसिस होता है, यहाँ पे क्या होगा, मियोसिस डिवीजन होगा और मियोसिस डिवीजन अगर होगा, यहाँ पे देखिए मियोसिस होगा और मियोसिस के बाद जो स्पोर्स बनेंगे वो क्या हो जाएंगे, हैप्लॉइड हो जाएंगे। ये स्पोर्स क्या करेंगे, जर्मिनेट करेंगे। ये स्पोर्स देखिए तुरंत फ्यूज नहीं किए, ये स्पोर क्या हुए, जर्मिनेट हुए। जर्मिनेट होने के बाद इस जो स्ट्रक्चर बनेगा, जर्मिनेट होने के बाद जो गैमेटोफाइट बनेगा, ये गैमेटोफाइट फिर से जो है गैमेटोजेनेसिस करेंगे और उसके बाद गैमेट का फॉर्मेशन होगा और वहां पे सिनगैमी होगी। देखिए डिप्लॉन्टिक में क्या था कि कंप्लीट लाइफ साइकिल क्या थी, डिप्लॉइड थी, बस एक गैमेट था जो कि हैप्लॉइड बना था। हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल में क्या थी, कंप्लीट लाइफ साइकिल क्या थी, हैप्लॉइड थी और सिर्फ जो हमारा जाइगोट वाला कंडीशन था वो डिप्लॉइड था। हैप्लोडिप्लॉन्टिक में क्या है कि हमारे पास स्पोरोफाइट्स है, स्पोरोफाइट से क्या बना, स्पोर्स बने with the process of the meiosis, मतलब अभी डिप्लॉइड था, अभी क्या हो चुका है, हैप्लॉइड हो चुका है। अब ये हैप्लॉइड जो है तुरंत फ्यूज नहीं करेगा, तुरंत फ्यूज नहीं करेगा इसका मतलब कि जैसे तुरंत अगर फ्यूज कर लेता तो क्या हो जाता कि ये डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल जाता, लेकिन यहाँ पे तुरंत फ्यूजन नहीं हो रहा है। हमारे पास जो स्पोर्स बने हैं वो स्पोर्स क्या कर रहे हैं, जर्मिनेट हो जा रहे हैं। जर्मिनेट होकर क्या बना रहे हैं, थैलस बना रहे हैं, गैमेटोफाइट्स बना रहे हैं। गैमेटोफाइट्स के ऊपर फिर से क्या बन रहा है, कुछ गैमेट बियरिंग स्ट्रक्चर बन रहे हैं जहां पे गैमेट का फॉर्मेशन होगा। वहां पे हो रही है गैमेटोजेनेसिस, वहां पे गैमेट का फॉर्मेशन हो रहा है और वो गैमेट फिर फ्यूज करके क्या बना रहे हैं, जाइगोट बना रहे हैं। ये जाइगोट फर्दर डेवलपमेंट करके क्या कर रहे हैं, स्पोरोफाइट्स बना रहे हैं। मतलब ना तो जाइगोट में फर्दर मियोसिस, मतलब जाइगोट में अगर तुरंत मियोसिस होता तो क्या हो जाता कि जाइगोट में तुरंत मियोसिस हो जाता तो हमारा बन जाता तो हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल बनता। लेकिन यहाँ पे हमारे डिप्लॉइड लाइफ साइकिल भी कुछ टाइम तक चल रही है और हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल भी कुछ टाइम तक चल रही है, तो दोनों का बैलेंस है, इसलिए इसको कहते हैं कि ये हैप्लॉन्टिक हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है। हमेशा याद रखेंगे कि यहाँ पे क्या है, गैमेटोफाइट भी जर्मिनेट होगा और स्पोर भी जर्मिनेट होगा। ना तो स्पोर में तुरंत मियोसिस होगा, ना तो जो हमारा मियोसिस के बाद जो गैमेट जो स्पोर्स बन रहे हैं वो तुरंत फ्यूज करेंगे। तो ये डिफरेंस है आपके हैप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक और हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल के अंदर। कुछ क्वेश्चंस मैंने ऐड किए थे। सबसे पहला क्वेश्चन है perfect stage of fungi is called. Fungi की जो परफेक्ट स्टेज होती है वो कौन सी होती है? जब फंगी रिप्रोड्यूस करेगा एसेक्सुअली या जब वो परफेक्टली हेल्दी होगा, मतलब उसकी ग्रोथ वगैरह सब अच्छे से हो रही है, वो प्रॉपर हेल्दी है, तो उसको कहते हैं परफेक्ट स्टेज। या फिर जब वो रिप्रोड्यूस करेगा सेक्सुअली, या फिर ऑल ऑफ the above. ये मैंने आपको अभी नहीं बताया है, जब हम लोग क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तो वहां पे ये चीजें पढ़ेंगे, पर समझ लीजिए कि देखिए परफेक्ट स्टेज का मतलब क्या होता है फंगी के केस में। फंगी में दो टर्म के हिसाब से क्लासिफिकेशन किया गया है, एक है परफेक्ट स्टेज और दूसरा क्या है, इम्परफेक्ट स्टेज। जिस फंगी की हमको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की प्रोसेस पता होती है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसके अंदर होता है ये बात हमको पता है, उन सारी फंगी को हम कहते हैं कि ये क्या है, परफेक्ट फंगी है। और वो सारी फंगी जिसकी लाइफ साइकिल में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में हमको इन्फॉर्मेशन नहीं है, वो फंगी कहलाती है इम्परफेक्ट फंगी। ठीक है, तो परफेक्ट स्टेज का मतलब कि जब फंगी रिप्रोड्यूस करेगी सेक्सुअली, जब उनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलेगा तो वो कहलाती है परफेक्ट रिप्रोडक्शन, मतलब कि परफेक्ट स्टेज। ड्यूट्रोमाइसिटीज के जो मेंबर होते हैं उनको कहते हैं फंगी इम्परफेक्टाई और बाकी सारे जो ग्रुप है उनको कहते हैं कि ये परफेक्ट फंगी है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ऑल फंगी आर। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग देंगे क्योंकि इसके पहले वाले वीडियोस में मैंने फंगी के जनरल कैरेक्टर आपको बताए थे। ऑल फंगी आर, सभी फंगी क्या होते हैं, ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, सेप्रोट्रॉफ्स हो सकते हैं, पैरासाइट होते हैं और हेटेरोट्रॉफ्स होते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में देंगे विथ प्रॉपर एक्सप्लेनेशन कि क्यों यही वाले फंगी जो है कि करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट में क्या है, ईस्ट अनलाइक बैक्टीरिया। ईस्ट जो होता है जिसे हम लोग सैक्रोमाइसिटीज सेरिवेसी कहते हैं, वो बैक्टीरिया से किस तरीके से अनलाइक है, किस तरीके से डिफरेंट है। तो इसमें बैक्टीरिया के कौन-कौन से कैरेक्टर हैं? बैक्टीरिया पहली बात प्रोकैरियोट्स होती है और दूसरी बात बैक्टीरिया क्या होती है, यूनिसेलुलर होती है, ठीक है। तो इसमें पूछा है कि ईस्ट किस तरीके से बैक्टीरिया से अलग होते हैं। तो ईस्ट क्या होते हैं, वो यूकैरियोटिक सेल्स होते हैं और हमारी जो बैक्टीरिया होती है वो प्रोकैरियोटिक सेल्स होती हैं। तो ईस्ट जो है वो प्रोकैरियोटिक नहीं होते, जबकि बैक्टीरिया प्रोकैरियोटिक होते हैं। तो इस तरीके से ये लोग एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन क्या है, fungi store food in the form of. जो फंगी होती हैं वो भोजन को स्टोर करते हैं किस फॉर्म में, तो स्टार्च, लिपिड, ग्लाइकोजन और प्रोटीन। इस क्वेश्चन का आंसर भी आप लोग देंगे और लिखेंगे कि store, fungi store food in the form of, जो भी आंसर रहेगा उसको लिखेंगे। uh, सिर्फ ऑप्शंस नहीं बताएंगे क्योंकि बहुत कंफ्यूजन रहेगा, क्योंकि मैंने ना तो क्वेश्चंस लिखे हैं। तो आप लोग क्वेश्चन लिखने के बाद जो है आंसर भी टाइप करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो thanks for watching this video. Next video में हम लोग क्लासिफिकेशन के बारे में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ हम लोग अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी वाला यूनिट भी स्टार्ट किए हैं, आपको वो वाली यूनिट भी कंप्लीट करनी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with the classification of the fungi.